किसान आंदोलन में कुछ महलाएं शामिल होने गई थी और इस दोरान वो हाथ्थे का शेकार हो गई आपको बता दें कि किसान आंदोलन को 11 महिने से ज्यादा वक्त बीच चुका है लेकिन किसान अब तक अपनी मांगों के पूरा होने का अंतिजार कर रहे इस बीच बहादुरगर्थ चरसीमा में एक बड़ा हाथा हो गया एक डंपर ने किसान आंदोलन में शामिल महिलाओं को कुछल दिया इस खटना में तीन महिलाओं की मौके पर ही मौत हो गई जबकि दो गंभी रुप से घायल हो गई है बताया जा रहा है कि ये तीनों मौत तक आंदोलन कारी महिलाओं पंजाब के मांसा जिले की थी और किसान आंदोलन रोटेशन के तहट अब एक घर से निकलने वाली थी घटना के बाद चालक डंपर को छोड़ कर फरहाप हो गया है पुलिस इस चालक को पकरने के लिए प्रयास कर रही है